आज हम आपको बताएंगे कि दिल्ली की अजादपूर मंडी के अंदर प्याज के क्वालिटी इनुसर भाव क्या देखने को मिल रहे हैं बजार में कितरी मंदी तेजी के साथ प्याज की कीमते देखने को मिल रही है सबसे पहले बात करेंगे यहाँ पे अजादपूर मंडी में सुपर क्वालिटी के प्याज ही तो आपको बता दें कि आज दिल्ली की अजादपुर्मंडी के अंदर सुपर क्वालिटी की प्याज नीचे में 2600 रुपे प्रती कुंटल और उपर में 3200 रुपे प्रती कुंटल तक बिक्तिवी नजर आई है इसी के साथ बात करें यहाँ पे मीडियम क्वालिटी के प्याज ही तो इसका दाम आज 2000 से लेकर 2500 रुपे प्रती कुंटल तक देखने को मिला है अजादपुर्मंडी के अंदर मीडियम क्वालिटी की प्याज 2000 से लेकर 25 रुपे तक बिक्तिवी नजर आई वहीं गोल्टा क्वालिटी 1600 से लेकर 1900 रुपे तक भी की और जो छोटी मिक्स क्वालिटी वाली प्याज है वो आज आज आज़ादपुर्मंडी के अंदर 600 रुपे से लेकर ओपर में 1500 रुपे प्रती कुंटल तक बिक्तिवी नजर आई है तो यह थे दिल्ली के अज़ादपुर्मंडी में आज़के प्याज के क्वौलिटी नुसर भाव यह से बात करेंगर प्याज के बजार में मंदी और तेजी की तो जब से सरकार में प्याज अपना बफर स्टॉक बजार में उतारा है और महराश्ट्र में प्याज वेपारियू पर छापे मारी तेज हुई है आयकर मिभाग की तब से प्याज का जो बजार है उसमें थुर्च नर्मी देखने को मिली है प्याज के बजार में अभी हाल फिरा में कुछ नर्मी दर्च की जा रही है वही कुछ वेपारियों का कहना है कि यह जो नर्मी दर्च की जारी है प्याज के अंदर वो जादा दिन तक नहीं चलने वाली है क्योंकि किसानों के पास जो प्याज स्टॉक करके रखी वी थी वो बदलते मौसम के कारण काफी सड़ गई है और जो पौधे थे खेतों में वो भी बड़े पैमाने पर खराब होई है जिसकी वजासे आगे प्याज के दाम में एक बब फिर से उचाल देखने को मिल सकता है अभी ऐसी वेपारी उम्मीद कर रहे है